आज मैं आपके साथ केसरिया साबूदाना की खीर की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, क्रीमी और मलाईदार बनती है। और इसको बनाने के बहुत ही सिंपल टिप्स और ट्रिक्स होते हैं, जो अगर हम समझ जाएँगे तो हम इसे बहुत ही आसानी से हर बार एकदम परफेक्ट केसरिया खीर बना सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने आधा कप साबूदाना लिया था। यह हमने दो बार पानी से अच्छे से धो लिया और फिर इसे रात को भिगो दिया था। अब हमने इसे छन्नी पर रख दिया है एक घंटे तक ताकि इसका जो सारा एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। आप देख सकते हैं साबूदाना कितना सॉफ्ट हो चुका है। लेकिन हमने ध्यान रखना है कि हमें इसे एक से दो बार ही धोना है, इससे ज़्यादा नहीं धोना है क्योंकि इसका हमें सारा स्टार्च नहीं निकालना है। स्टार्च से ही जो हमारी खीर बनेगी वो काफ़ी क्रीमी और गाढ़ी बनेगी। अब हम एक कढ़ाई में तीन कप दूध डाल देंगे। अगर वेट में नापें तो ये साढ़े सात सौ एम एल दूध है। साथ ही हम इसमें डाल देंगे केसर के कुछ धागे, ताकि दूध के उबलते तक और खीर बनने तक इसका बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा। और अब हम इसमें एक उबाला आने की वेट करेंगे। दूध हमने हाई फ्लेम पर रखा हुआ है अभी, ताकि इसमें जल्दी से उबाला आ जाएगा। और आप देख सकते हैं इसमें उबाला आ गया है साइडों से। अब हम इसको एक बार इस तरह से हिला देंगे। और अगर आपके पास साबूदाना भीगा हुआ नहीं है या आपको अर्जेंटली बनाना है साबूदाना तो कोई बात नहीं, आप उसे सिर्फ आधा घंटा पहले भिगो दें और फिर आप उसको दूध के साथ उबाल लें। बस फ़र्क सिर्फ इतना सा पड़ेगा कि उसमें बनने में टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा और जितना ज़्यादा भीगा हुआ होता है साबूदाना उतना जल्दी बनता है। अब हम इसमें भीगा हुआ साबूदाना डाल रहे हैं। अब हम इसे चला देंगे थोड़ा सा ताकि ये नीचे से जले ना। अब हम गैस का फ्लेम एक बार हाई कर देंगे ताकि इसमें एक उबाला आ जाए और जब इसमें उबाला आ जाएगा तब हम इसका गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। आप बीच बीच में इस तरह से चला लें। और ये देखिए, जो साबूदाना के जो मोती हैं या दाने आप कह सकते हैं, ये थोड़े से ट्रांसलूसेंट हो चुके हैं। अभी थोड़े से बाकी हैं तो अभी हम इसे थोड़ा और पका लेंगे। आप दोनों तरह का साबूदाना यूज़ कर सकते हैं, एक पतला आता है छोटा और एक थोड़ा सा मोटा होता है जो नमकीन के लिए। तो आप साबूदाना की खीर के लिए कोई सा भी साबूदाना यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए धीरे धीरे हमारी खीर काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी की जगह मैं यहाँ पर देसी खांड का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, पर क्योंकि देसी खांड चीनी का एक हेल्दी ऑप्शन है तो मैं इसलिए यहाँ पर देसी खांड यूज़ कर रही हूँ।
अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं जो खीर है काफ़ी गाढ़ी होती जा रही है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटे हुए काजू और साथ ही बारीक कटे हुए बादाम डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आप मोटा साबूदाना यूज़ कर रहे हैं तो उसे तीन से चार घंटे भिगोना ज़रूरी है, नहीं तो आप छोटा साबूदाना यूज़ करें खीर बनाने के लिए। ड्राई फ्रूट डालने के बाद हमने इसमें चार पाँच मिनट और पका लिया है इसे और ये लगभग काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है, अब एकदम तैयार है। तो अब हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर। आप चाहें तो इसमें केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हैं और साथ ही अगर हम इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर डाल देंगे तो इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। लेकिन कुछ लोग व्रत में या फिर नवरात्रों में ये सब नहीं खाते हैं तो मैं इसलिए आज ये नहीं डाल रही हूँ। और ये देखिए, ये साबूदाना एकदम पक चुका है, जो सारे जो दाने हैं एकदम ट्रांसलूसेंट हो चुके हैं। तो हमारी खीर बन करके बिल्कुल तैयार है। अब हम यहाँ गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे पहले हम रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे और फिर जब ये रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसे फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे कम से कम एक से दो घंटे के लिए। और ये देखिए हमारी खीर बिल्कुल तैयार है, एकदम ठंडी चिल्ड हो चुकी है। अब हम इसे एक बॉल में शिफ्ट कर रहे हैं और आप इसका जो टेक्सचर है और जो इसका क्रीमीनेस है वो आप देख सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी बनी है। और अब हम इसे कटे हुए पिस्ता, बादाम और कुछ रोज़ पेटल से गार्निश कर देंगे। आप चाहें तो इसमें अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसमें फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, जो भी सीजनल फ्रूट्स हों। आप इसे ठंडा या गर्म कैसे भी सर्व कर सकते हैं, ये हर तरह से टेस्टी लगता है। और मैं इसे आज बिल्कुल ठंडा और आइसक्रीम कप्स में इस तरह से और साथ ही ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निश करके सर्व करूँगी। लीजिए, हमारी केसरिया Sabudana Kheer बिल्कुल तैयार है। और मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैंने मेज़र करने के लिए ये कप्स यूज़ किए थे। आधा कप मैंने साबूदाना लिया था और तीन कप दूध लिया था और वन फोर्थ कप मैंने देसी खांड का यूज़ किया है, या आप चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ये मेजरिंग कप्स ना हो तो कोई बात नहीं, आप एक कटोरी या फिर एक गिलास या फिर इस तरीके का कोई भी कप ले सकते हैं, उससे आप नाप लें आधा, एक और वन फोर्थ। तो आपका भी बिल्कुल वही टेस्ट और वही सब कुछ आएगा और देसी खांड डालने से इसके टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आता और आप देसी खांड को व्रत में भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आप हमारा कोई भी नया वीडियो मिस ना करें।